Salman khan के मोस्ट पॉपुलर और controversial show Bigg Boss season चौदह को लेकर हाल ही में एक बेहद बड़ी खबर सामने आई है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि bhojpuri cinema के मशहूर अभिनेता khesari lal yadav ने हाल ही में एक स्टेटमेंट दिया है इस शो को लेकर। दरअसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि अपने एक इंटरव्यू में khesari lal yadav ने शो को लेकर कई बड़ी बातें कही हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिरकार क्या कहते हुए नजर आए हैं khesari lal yadav. जानकारी के लिए आपको बता दें कि khesari lal yadav ने अपने इंटरव्यू में बताया है बिग बॉस के बारे में। वह कहते हैं कि बिग बॉस इकलौता ऐसा शो है जहां पर लड़ाई झगड़े ही सीखे जा सकते हैं। मैं भी बिग बॉस के शो का हिस्सा रह चुका हूं और मैंने सिर्फ यहां पर लड़ाई झगड़ा ही देखा है। वहां से कुछ अच्छा सीखकर इंसान बाहर आए तो ठीक है, वरना कुछ खास नहीं है। जी हां, इस शो को लेकर प्रतिक्रिया दी है khesari lal yadav ने और कहा है कि इस बार जो सीजन चल रहा है उसमें लोग काफी अच्छा कर रहे होंगे, गेम भी ठीक से खेल रहे होंगे, लेकिन समय ना मिलने के कारण मैं सीजन को फॉलो नहीं कर पा रहा हूं। वेल, khesari lal yadav के इस स्टेटमेंट से साफ तौर पर जाहिर होता है कि वह कहीं ना कहीं बिग बॉस शो को ज्यादा पसंद नहीं करते हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि khesari lal yadav ने पिछले साल बिग बॉस सीजन तेरह में हिस्सा लिया था और जल्द ही शो से बाहर भी हो गए थे। वहीं साथ ही साथ आपको बता दें कि खेसारी ने आगे ये भी कहा है कि जब बिग बॉस के शो का मैं हिस्सा बना था तो मैं सिर्फ यही चाहता था कि भोजपुरी इंडस्ट्री को लोगों के सामने लेकर आऊं और उन्हें इस इंडस्ट्री से रूबरू कराऊं। और इस तरह से khesari lal yadav ने ये बड़ा स्टेटमेंट दिया है शो को लेकर। वेल, जानकारी के लिए आपको बता दें कि फिलहाल बिग बॉस सीजन चौदह भरपूर चर्चाओं में बना हुआ है और सोशल मीडिया पर कंटेस्टेंट को लेकर फैंस अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं भी दे रहे हैं। हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.